आये यहाँ पर जितने भी मेरे पतातल बुजर्ग हम उम्र साथी और मेरी माता भेहने बैक्टी हुए है आपका अपना ब्रज किशोर ब्रज रिशिक ज्ञान गुरु अधलेश प्रजवासी मेरी तरफ से आप सभी के लिए हेप्टी निवर की हर्दिक सुभकामना है आए एक घी सुनेंगे बहुत ही संदर साथ आए बंबई वाले ने कहा एक दिन में जा रहा था में कदे के मोड पर एक में कस जा रहा था में से रिस्ता जोड कर हमने पूछा किस बजा तू उम्र भर बीता रहा वो कुछ ना बोला कुछ ना बोला अपनी धुन में बस यही काता रहा मोहबत है क्या चीज़ हमको बताओ यह किसने शुरू की यह किसने शुरू की हमें भी सुनाओ मोहबत है क्या चीज़ हमको बताओ क्या बताओ आये मेरे बुजर्गों बात उस समय की है जब भरत जी अपनी ननिहाल से बापस आए जब वो आए तो उन्होंने देखा कि कोई भी उनसे बात नहीं कर रहा है जब वो अपनी मा के पास गए और उन्होंने पूचा तो मा ने कहा है बेटा भरत तुझे तो फुस होना चाहिए क्यों तेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा काटा मैंने बनको भेज दिया है भरत जी की आखों में आशू आगे और भरत जी कहने लगे अपनी मा के कही से है मा के सुन के खई की बात को और भरत जी भए अधीर वो बिलक बिलक रोने लगे उनकी ने नन बरसे ली सुन के कई की बात को दुख दर्द सब सेहने लगे उसी समय के कई से भरत जी फिर इस तरह कहने लगे उसी समय के कई से भरत जी फिर इस तरह कहने लगे कहने लगे भरत जी है मा सोच सोच दिल में भारी दुख हो रहा है सोच सोच दिल में भारी दुख हो रहा है सोच सोच दिल में भारी दुख हो रहा है सोच दिल में भारी दुख हो रहा है सोच दिल में भारी दुख हो रहा है इसे पुरुस्कार नहीं कोंगा इक क्या मर्मपे का अश्रवार्ड अभने चोटे बेटे को हमारे गुर्देव करें में चाहूं गों कर दुख सबाक्रेक्ट खेले हम चारो खेले हम चारो मांया ते रे अखंद में साथ साथ खेले हम चारो मईया तेरे आगण में भरत है प्यारा राम भी प्यारा जरा सोच तुम आगण में डक्री साथ भाई भाई से जुदा कर दिये सरमना आई आखन में राम लखन संग सीता को तो भेज दिया तूने बन ले अरे राम लखन संग सीता को तो भेज दिया तूने बन ले एसी घड़ी में ना भरत धेर यको रहा है बिनारा मलच मन के ये भरत रो रहा है सोच सोच दिल में भारी हलो हलो आई ये कहां दोती मंद में पीच भमर में आई ये पीच भमर में पीच भमर में डूब जाएगी उनके बिना ये नहीं आ है पीच भमर में डूब जाएगी तेरे ये नहीं आ गए और बिना दोस के संग चली गई मेरी सीता मईया है बिना दोस के संग चली गई मेरी सीता मईया है को मेरे दिल को दीर धरावे ना कोई धीर धरया है और हे मा नेनो का तारा संग गया वो छोटा लक्षमन भईया है नेनो का तारा नेनो का तारा नेनो का तारा संग गया वो छोटा लक्षमन भईया है और हर पुरबासी आसुओं से मुख दो रहा है बिना राम लच्मन के ये धरत रो रहा है सोच सोच दिल में भारी करते हो रहा है आस्ट करते है कर दो कि आए अंतिम बंद में कहा है यह सो रुपे बूल दो कि यह क्याम रुपे रांपाल रांप्रकाय सरमाजी उनकी तरफ से आए हैं बारवर आस्रवाद की कामना करते हैं अंतिम बंद में कहें लगें भरत जी हेमा कर दिये अलग अलग जैसे है कर दिये अलग अलग जैसे मुद्री से कोई नगीना है किस की बातों में आकर किस की बातों में आकर माता अन्या यकीना है किसकी बातों में ये आकर माता अन्या यकीना है कर दिये अलग अलग जैसे मुद्री से कोई नगीना है किसकी बातों में आकर माता अन्या यकीना है ना जाले वो कैसे होंगे धड़के मेरा सीना है देखे अगर ये लाइन जो मैं बोलने जा रहा हूं और देखिए ये हमारे सबसे प्रिया हमारे चैते छोटे भाई यस जी की तरफ से ये क्यामर रुपे का हासरवाद आया है अब कर दिये अलग जैसे मुद्री से कोई नगी ना है इसकी बातों में आकर नाता अन्या ये की ला है ना जानेबों कैसे होंगे धड़के मेरा सीना है अगर आपको अच्छी लगे तो आपका छोटा सा बच्चाओं के उन तालियों का आसरवाद देदेंगे ना जानेबों कैसे होंगे धड़के मेरा सीना है बिना राम लक्षमन भाईया के ये जीना क्या जीना है अर बिना राम लक्षमन भाईया के ये जीना क्या जीना है बिना राम लक्षमन भाईया के ये जीना क्या जीना जीना है देखें ये सबसे बड़ा आसरवाद हमारी मात्र सक्ती की तरफ से आया है हमारी दादी जी की तरफ से आया है मैं चाहूँगा एक बार जोरदा ताली से स्वागत किया जाए और आए ये पचास रुपे पहले और पचास रुपे अब रामतर का सर्माव जी सहारा नेवासी देते हैं एक बार जोरदा ताली से स्वागत किया जाए लेकि बहुत ही आसरवाद मिल रहा है और ये 21 रुपे का आसरवाद हमारी माता जी की तरफ से आया है जो कि हमारे बड़े भिया जी की माता जी है उनके तरफ से आसरवाद आया अपने छोटे बच्चे के लिए मैं चाहूँगा एक वार माता जी के लिए जोरदा ताली आपजाई आए अब तहां तरफ मना जाने बूँक से होगे न जाने बूँक से होगे धड़के मेरा जीना है और अजाने लोगा सिर्क ना हरना मैं दना ओन शेखर महन भाईया के ये इना यादिना है स्वर्ग से मधु आप्रेम बीज बो रहा है बिना आराम लच्छ मन के ये भरत रो रहा है एक बार बड़े भाव से बोलेंगे मोलें पत्वारी मया की जए बोलें ठाटू नरेस की जए ज़नों का तारा असंग गया दो छोटा लच्छ मल भाईया है और हर पुरबासी आशुओं से हर पुरबासी आशुओं से मुख दो रहा है बिनारा मिलच मन के ये भरत रो रहा है सोच सोच दिल में भारी तरत हो रहा है आए अंतिम बंद में कहा भरत जीने ये सोर भे बूल दो ये क्यामर रपे रामपल रामप्रकाय सरमाजी उनके तरफ से आए है कर दिये अलग अलग जैसे मुद्री से कोई नगीना है किस की बातों में आकर किस की बातों में आकर माता अन्या यकीना है किस की बातों में ये आकर माता अन्या यकीना है कर दिये अलग अलग जैसे मुद्री से कोई नगीना है किस की बातों में आकर माता अन्या यकीना है ना जाले वो कैसे होगे धड़के मेरा सीना है देखें अगर ये लाइन जो मैं बोलने जा रहा हूं और देखिए ये हमारे सबसे प्रिया हमारे चैते छोटे भाई कर दिये अलग अलग जैसे मुद्री से कोई नगीना है किस की बातों में आकर माता अन्या यकीना है ना जाने वो कैसे होगे धड़के मेरा सीना है अगर आपको अच्छी लगे तो आपका छोटा सा बच्चाओं के उन तालियों का आस्रवात देदेंगे ना जाने वो कैसे होगे धड़के मेरा सीना है बिना राम लक्षमन भाईया के ये जीना क्या जीना है अर बिना राम लक्षमन भाईया के ये जीना क्या जीना है देखे ये समसे बड़ा आश्रवार हमारी मात्र सक्ति की तरफ से आया है हमारी दादी जी की तरफ से आया है मैं चाहूँगा एक बार जोड़का तालियों से स्वागत के जाए और आये ये पचास रुपे पहले और पचास रुपे अब आप रामत्र का स्रमाव जी सहारा नेवासी देते हैं एक बार जोड़का तालियों से स्वागत के जाए ये बहुत ही आश्रवाद मिल रहा है और ये एक इस रुपे का आश्रवाद हमारी माता जी की तरफ से आया है जो कि हमारे बड़े भ्याजी की माता जी है उनके तरफ से आश्रवाद आया अपने छोटे बच्चे के लिए मैं चाहूंगा एक बार माता जी के लिए जोरता तालियों बजाई आए अब तहां ना जाने बूब कैसे होगे ना जाने बूब कैसे होगे धडके वीरा सीना है बिना राम नच मन भई आके ये दिना क्या दिना है श्वर्ग से मधु आप्रेम बीज बो रहा है स्वर्ग से मधुला प्रेम बीज बो रहा है बिना राम लच्छ मन के ये भरत रो रहा है एक बार बड़े भाव से बोलेंगे बोलिये पत्वारी मैया की जै बोलिये ठाटू नरेस की जै भालो ये बोलेंगे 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 बुल्ड कBob